हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, आज की जो हमारी कहानी है वो एक love story है और इमोशनल भी है। मुझे लगता है इस स्टोरी को सुनने के बाद आप में से कोई ना कोई इससे जुड़ा हुआ ज़रूर पाएगा। तो चलिए ये कहानी शुरू करते हैं। क्या तकलीफ है? चेहरे से नोज मास्क हटाते हुए उसने पूछा। जी, पीछे की दाढ़ में पिछले चार दिन से तेज दर्द हो रहा है, वो बोला। बैठ जाइए। उसने लेटर हेड निकाल लिया और नाम, उम्र, तकलीफ पूछ कर लिखने लगी। फिर बोली, यहाँ आ जाइए, बैठ जाइए और यहाँ सर टिका लीजिए। लाइट जलाकर उसने उसके खुले मुंह पर फोकस किया और इंस्ट्रूमेंट की सहायता से उसके दांत देखने लगी। कितने दिनों से दर्द है? चार पाँच दिन से। दाढ़ काफ़ी खराब लग रही है, एक एक्सरे निकाल लेते हैं ताकि पता चल जाए फिलिंग से ही काम चल सकता है या रूट कैनाल करना पड़ेगा। कहते ही उसने लड़के के खुले मुंह में एक्सरे फिल्म डाल दी। आंखें बंद कर लीजिए, कहते हुए उसने एक्सरे लिया। पाँच मिनट बैठे रहिए, वो उठकर चली गई। लड़का सिर घुमाकर कैमरा देखने लगा। उसके दाएं तरफ एक्सरे मशीन थी और बड़ी सी तेज लाइट चमक रही थी। उसी के बगल में एक स्त्री पुरुष की तस्वीर सुनहरे फ्रेम में जड़ी टंगी थी। लड़के ने सोचा शायद उसके माता पिता की होगी। बाएं तरफ वाली दीवार से सटी उसकी बड़ी सी टेबल थी। उसके बाद दो अलमारियां और स्टूल थे जिनमें किताबें और तरह तरह के औजार भरे पड़े थे। औजार देखकर लड़के को झुरझुरी आ गई। उसने वहां से नजर हटा ली और उसे देखने लगा जो टेबल पर झुकी कागज पर कुछ लिखने में व्यस्त थी। लड़का उड़ती उड़ती नजर डालकर उसे देखने लगा। गेहुआ रंग, बाल एक पॉनीटेल में कसकर बंधे हुए, हल्के रंग का कुर्ता जिस पर फूल बने थे, बादामी आंखें और तीखी नाक, भरे भरे होंठ, चेहरे पर एक खास ग्लो था, विशेषकर नाक की नोक पर। पहली नजर में उसका चेहरा बड़ा भला और प्यारा सा लगा। लड़का बारीकी से उसे देखने लगा कि कहीं विवाहित होने के कोई चिन्ह तो नहीं दिख रहे थे। हाथ खाली थे, बस दो उंगलियों में हीरे की पतली अंगूठियां थीं। गले में बारीक सोने की चेन, मांग भी खाली थी। लड़का सोचने लगा, पता नहीं शायद ना पहनती हो। उसका ऑफिस भी उसी बिल्डिंग में ही था। कितनी बार कॉरिडोर या सीढ़ियों पर उसे देख चुका था। वो लड़की कभी आंख उठाकर उसे नहीं देखती थी और उसकी यही अदा लड़के के दिल में बस गई थी। बहुत पसंद करने लगा था उसे वो, लेकिन कभी हिम्मत नहीं हुई जाकर उसे बात करने की। कितने ही सपने सजा लिए थे मन में उसे लेकर। आज इस दर्द ने उससे मिलने की वजह दे दी। हमेशा दूर से एक झलक देख पाता था, आज पहली बार इतने करीब से उसे देख पाया था। कुछ मिनट में ही उसके मन में ना जाने कितने ही ख्याल उठ गए कि तभी वो फिर से उसके पास स्टूल पर आकर बैठ गई। दाढ़ काफी खराब हो चुकी है, अंदर से कैविटी नर्व तक पहुंच गई है। फिलिंग करके भी कोई फायदा नहीं है, रूट कैनाल ही करना पड़ेगा। एक्सरे फिल्म उसके सामने रखते हुए वो बोली। जी ठीक है, लड़के ने कहा। आज करें या कल? आपको कोई दूसरा काम तो नहीं है, क्योंकि पूरा एक घंटा लग जाएगा प्रोसेस में। जी कोई काम नहीं है, आप कर दीजिए और मुझे इस दर्द से छुटकारा दिलाइए। ऐसा लग रहा है कि मेरा सिर फट जाएगा। अब लड़का बोला।
ठीक है, मैं तैयारी करती हूँ। उसने बाहर वाले कमरे से अपनी असिस्टेंट को बुलाया और एक ट्रे में पता नहीं क्या क्या जमा करती रही। लड़का इंजेक्शन की सुइयाँ देख रहा था, जो कुछ ही पलों में उसके मसूड़ों में लगने वाली थी। वो तय नहीं कर पा रहा था कि अभी वाला दर्द ज़्यादा है या बाद वाला दर्द ज़्यादा होगा। बस चींटी काटने जितना दर्द होगा, फिर मसूड़े सुन होने के बाद आपको प्रोसेस का पता भी नहीं चलेगा। उसने सदे हाथों से लड़के के मुँह में दो इंजेक्शन लगाए और दो मिनट बाद उसके चेहरे के बिल्कुल पास अपना चेहरा लाकर उसके मुँह में ड्रिल चलाकर दाढ़ की सफ़ाई करने लगी। लड़के ने इससे पहले किसी लड़की को अपने इतने पास नहीं देखा था। उसे बड़ा अजीब सा लग रहा था। ड्रिल की आवाज़ उसके दिमाग पर हथौड़े चला रही थी और लड़की के इतने नज़दीक होने का एहसास उसके दिल में एक अजब रोमानियत पैदा कर रहा था। आधे घंटे तक लड़का इन दो विरोधाभासी स्थितियों में डूबता उतराता रहा। आखिरकार लड़की ने एक बड़ा सा रुई का फाया उसकी दाढ़ के नीचे रखा और उसकी सड़ी हुई नर्व एक फोर सेप से पकड़कर दिखाई। नर्व को कैविटी ने पूरी तरह डैमेज कर दिया है। नर्व निकाल दी है, अब आपको दर्द नहीं होगा। दो दिन बाद ड्रेसिंग के लिए आना है, कहते हुए उसने दवाइयाँ एक पर्ची पर लिखकर थमा दी। एक मेह बाहर बरस रहा था तो ना जाने कैसी एक फुहार मन पर छाई थी। सिली हवा सा मन भी किसी की याद में भारी उठा। दो दिन बाद वो फिर उसके सामने था। आज वो खुलकर बोल रहा था, लेकिन देख रहा था कि वो गंभीरता का चोला ओढ़े नपे तुले जवाब दे रही थी। उसके प्यारे से चेहरे पर बड़ी बड़ी उदास आँखें चिपकी हुई थी, जो उसकी लग ही नहीं रही थी। ऐसा लग रहा था कि जैसे बनाने वाले से कोई गलती हो गई है और उसने किसी उदास चेहरे की आँखें इस प्यारे से चेहरे पर लगा दी हैं। वो हम उम्र ही तो था उसका तो थोड़ा दोस्ताना तरीके से बात करने की चाहत थी उसे, लेकिन लड़की डॉक्टर ही बनी रही, जिसके लिए लड़का बस उसका पेशेंट ही था। ड्रेसिंग करके उसने पर्ची पर अगली तारीख लिख दी। लड़का उससे बातें करने की हसरत मन में ही लिए उदास हो चला आया। अगले दो दिन लड़का घर पर ऑफ़िस में जान पहचान वालों से उनके दांतों के बारे में ही पूछता रहा, ताकि किसी को तकलीफ़ हो तो उसे लड़की के क्लिनिक ले जाए और इसी बहाने उसे एक बार देख पाए। पर अफसोस किसी के दांतों में तकलीफ़ ही नहीं थी। तीन दिन बाद वह फिर लड़की के सामने था। ड्रेसिंग करके उसने लड़के के दांतों का इंप्रेशन लिया ताकि रूट कैनाल किए हुए दाढ़ की कैप लगवा सके। अब की बार लड़के को पाँच दिन बाद आना था। उसका दिल डूब गया। कैप लगने के बाद तो यहाँ आने का कोई कारण ही नहीं बचेगा। फिर वो उससे कैसे मिल पाएगा, कैसे देख पाएगा? अगर वो भी लड़की को पसंद हो तो वो इस रिश्ते को आगे बढ़ाने के लिए उत्सुक था, लेकिन उसके लिए उसे लड़की से मिलना, बात करना भी तो ज़रूरी है ना। दो दिन वो बहुत बेचैन रहा। तीसरे दिन वो दर्द का बहाना बनाकर क्लिनिक जा पहुँचा। लड़के को ये देखकर बहुत राहत मिली कि आज उसकी असिस्टेंट नहीं थी। वो केबिन में अकेली थी। दर्द की बात सुनकर आश्चर्य करने लगी। जब नर्व ही नहीं है तो दर्द होने का सवाल ही नहीं होता। आपके सामने ही तो मैंने डैमेज नर्व को निकाला था। अब वो नर्व दर्द महसूस नहीं कर सकती। मैं दूसरे दांत देख लेती हूँ। हो सकता है पास वाली दाढ़ में भी दर्द हो, एक बार फिर उसके बेहद करीब थी। उसने मास्क नहीं लगाया था। लड़का उसकी सांस महसूस कर पा रहा था और रोमांचित हो रहा था। जीवन में पहली बार कोई लड़की उसके इतने करीब थी। बाकी के दांत भी सारे एकदम ठीक हैं। दर्द की कोई वजह तो नहीं दिखती। फिर भी एक एंटीबायोटिक लिख रही हूँ। दो दिन ले लीजिए। लड़की ने फिर पर्ची हाथ में थमा दी। बाहर और भी पेशेंट बैठे थे। लड़का उदास चेहरा लेकर चला आया। दो दिन बाद कैप लग जाती है और फिर यहाँ आने की और उससे मिलने की वजह खत्म। लड़का दो दिन बाद कैप लगवाने नहीं गया। उम्मीद की एक डोर उसे दोबारा मिल पाने की उस कैप से ही तो बंधी थी। तीसरे दिन भी नहीं गया। चौथे दिन उसके असिस्टेंट का फ़ोन आया कि उसकी कैप आ गई है तो उसने व्यस्तता का बहाना बना दिया। छठवें दिन खुद डॉक्टर का फ़ोन आया तो उससे कोई बहाना ना बनाते बना। कैप लगाने के बाद उसने लड़के के दांत अच्छे से चेक किए। कैप तो ठीक है, कुछ तकलीफ़ होगी तो बताइएगा। वैसे तो एकदम सही बैठी है, तकलीफ़ होनी तो नहीं चाहिए। तो इसका मतलब अब अगर तकलीफ़ ना हो तो मुझे यहाँ आने की ज़रूरत नहीं है। लड़के के मुँह से अचानक निकल गया। वो थोड़ी अकबकाई सी लड़के को देखती रही। पहली बार था कि उसने इस तरह लड़के की आँखों में एक टक देखा था। उसकी साफ़, स्वच्छ, गहरी आँखों की तलहटी में लड़के को उदासी की काई चढ़ती स्पष्ट नज़र आई। क्या दुख है इसे? कुछ तो है। लड़के के दिल में भी जैसे उस काई का गहरापन उतर गया। डॉक्टर के पास तो लोग तकलीफ़ होने पर ही आते हैं ना? वो बोली, यदि मैं तकलीफ़ न होने पर भी आना चाहूँ तो आ सकता हूँ? लड़के के मुँह से पता नहीं कैसे निकल गया। अपनी ही कई बात उसे एकदम से अजीब लगी और लड़की एक बार फिर आश्चर्य से उसकी आँखों में देख रही थी। मेरा मतलब है तुम मुझे अच्छी लगती हो। किसी गलत नज़र से नहीं, एक स्वस्थ नज़रिए से तुम्हें पहली बार देखा था, तभी से तुम मुझे पसंद आ गई थी। लड़का बहुत ही कोमल और संजीदा स्वर में बोला, मेरे दिल में कोई खोट नहीं है, यदि तुम्हें कोई ऐतराज ना हो। लड़की अचानक ही व्यस्त हो उठी। आज ना काउंटर वाली लड़की थी और ना ही असिस्टेंट। मुझे जाना होगा, पेशेंट भी नहीं है। तो समय पर क्लिनिक बंद कर दूँ। नौ तो बज ही गए हैं, उसने कांपते हुए स्वर में कहा और चाबी और पर्स उठा लिया टेबल से। लड़के को भी बाहर होना पड़ा। उसने क्लिनिक में ताला लगाया और सीढ़ियाँ उतरने लगी। लड़का भी उसके साथ ही उतरा। जब दोनों नीचे पहुँचे तो देखा बहुत तेज बारिश हो रही थी। तुम्हारी कार कहाँ खड़ी है? लड़के ने पूछा। मैं स्कूटी से आती हूँ। आज रेन कोट भी भूल गई, लड़की जैसे अपने आप से बोली। उसके चेहरे पर परेशानी झलक रही थी। बारिश देखकर लग रहा था कि वो जल्दी नहीं थमेगी। आपको ऐतराज ना हो तो मैं आपको घर पहुँचा देता हूँ। स्कूटी ताला लगाकर यहीं रख दीजिएगा। गार्ड तो रहता ही है और आप अपने घर पर भी जो भी हो उन्हें फ़ोन करके बता दीजिए कि आप मेरे साथ आ रही हैं। लड़के ने अपने ऑफ़िस और घर का पता भी बता दिया था कि लड़की उस पर विश्वास कर सके।
लड़के की सरलता ने लड़की को बहुत प्रभावित किया और वो उसकी कार में बैठ गई। लड़का उससे घर परिवार की बातें करने लगा। पता चला कि वो अपने माता पिता के साथ रहती है। लड़के ने राहत की सांस ली। देखो, मैं बहुत सीधा, सरल सा इंसान हूँ। मेरे स्वभाव में बनावट नहीं है। हो सकता है तुम्हें मेरी साफ गोई अजीब लगे, लेकिन मैं तुम्हें पसंद करने लगा हूँ और अगर तुम्हें भी मैं पसंद हूँ तो मैं इसे एक रिश्ते का नाम देना चाहूँगा। लड़का सहज स्वर में बोला। लड़की ने चुपचाप सुना और चुप ही रही। नहीं पसंद हो तो कह दो, मैं आज के बाद कभी तुम्हारे पीछे नहीं आऊँगा। लड़के का स्वर बहुत ही शांत और गंभीर था। लड़की ने एक गहरी सांस ली। मेरा अतीत एक दुखती रग है जो हर समय टीस देता रहता है। मुझे अब उम्र भर उसी दर्द के साथ जीना होगा। मुझे मेरे अतीत को सुनकर तुम वैसे भी मेरे पीछे आना छोड़ दोगे। मेरा कोई कसूर नहीं था, लेकिन मेरे मन में समाज ने वो दर्द भर दिया है। अब उस दर्द के साथ एकाकी जीवन जीना ही मेरी नियति है। कहते हुए उसने अपने अतीत का एक हिस्सा बताया और बताते हुए कांप कर थरथरा गई। अब वो किसी भी लड़के पर विश्वास नहीं कर सकती। लड़के ने चुपचाप सुना और चुप ही रहा। लड़की जानती थी कि सच सुनने के बाद यही होना था। बाकी रास्ते भर लड़का कुछ नहीं बोला। बारिश लगभग थम सी गई थी। लड़की का मन बोझिल हो गया था कि वो थोड़ी देर रुककर अपनी स्कूटी से ही क्यों नहीं आ गई। क्यों इस अप्रिय स्थिति में पड़ी। वो एकाएक बहुत असहज महसूस करने लगी। हाथ के इशारे से ही रास्ता बताती गई। अपने घर पहुंचकर उसने राहत की सांस ली और कार से उतर गई। बिना लड़के की ओर देखे वह अपने घर की तरफ़ बढ़ गई। अभी गेट पर पहुँची ही थी, पीछे से लड़के की आवाज़ आई, सुनो। लड़की ने पलटकर देखा, तुम तो डॉक्टर हो ना, दुखी रगों का इलाज करना जानती हो। जिस तरह से तुमने मेरी दाढ़ की सड़ी हुई नर्व को बाहर निकाल दिया, क्या वैसे ही अपने अतीत के उस लड़के की धोखेबाजी की सड़ी हुई नर्व को निकाल कर फेंक नहीं सकती क्या मेरी खातिर? अपने अतीत का रूट कैनाल नहीं कर सकती? मैं वादा करता हूँ, अपने प्यार से तुम्हारे सारे घाव भर दूँगा। मुझे तुम्हारे अतीत से कुछ लेना देना नहीं है। मैं बस भविष्य में स्वस्थ मन से तुम्हारा साथ चाहता हूँ। अगर कर सको तो मैं अपने आप को बहुत खुशकिस्मत समझूँगा। लड़के का स्वर हमेशा की तरह संजीदा और स्थिर था। तब तक लड़की के पिता भी उसे आया जानकर गेट तक आ चुके थे और लड़के की बात सुनकर आश्चर्यचकित रह गए। दांत को कैविटी खराब करती है, इसमें दांत का क्या कसूर है? तब भी तुम दांत को बचाने का हर संभव प्रयास करती हो तो अपने जीवन की उस कैविटी का इलाज करके जीवन को भी बचा लो ना। मैं इंतज़ार करूँगा तुम्हारा।
मैं अगर तुम्हें पसंद नहीं तो कोई बात नहीं, लेकिन पसंद हूँ तो अपने माता पिता को तुम्हारे माता पिता से बात करने भेजूँगा और इसी उम्मीद में तुमसे विदा लेता हूँ। कहते हुए लड़का वहाँ से चला गया। लड़की को लगा कुछ बरस पहले किसी ने उसे स्याह अंधेरे में खड़ा कर दिया था और इतने वर्षों के अंधेरे के बाद आज कोई उसकी आँखों को रोशनी के कुछ कतरे दे गया है कि वह अब अपने आप को समझ सकती है। वर्षों लंबी अमावस की रात के बाद आज जीवन के द्वार पर भोर की सुनहरी दस्तक दे रहा है। आज जैसे आसमान में शबनम के मोती झलक रहे हैं। वर्षों बाद आज उसने आईने में खुद से आँखें मिलाई हैं और देखा है। वो जब कॉलेज के फ़र्स्ट ईयर में थी, तब नोट देने के बहाने एक सीनियर ने पानी में दवाई मिलाकर उसे पिला दी थी। उसके बाद उसकी हँसी, आत्मविश्वास, उमंग, सपने सब चूर चूर करके उसे खुद से नफरत करने पर मजबूर कर दिया था। कॉलेज में उसकी इतनी बदनामी कर दी कि उसके माता पिता को वो शहर छोड़ना पड़ा था। अपने साथ हुए धोखे और हादसे को वो भूल ही नहीं पा रही थी। झूठ बोलकर शादी करना नहीं चाहती थी और सच सुनकर कोई अपनाता नहीं था। इसीलिए अपने मन से हर एहसास और सपने को जला दिया था उसने। आज किसी ने एहसास दिलाया कि वो ना तो गलत है और ना ही बुरी। अगले बीस दिन तक लड़की अलग अलग एहसासों में डूबती उतराती रही। अपने अतीत के रंगों को जीवन से अलग करती रही और लड़का उम्मीद और नाउम्मीद के बीच झूलता रहा। हर बार फ़ोन की रिंग सुनकर उसका दिल धड़क जाता और लड़की का नाम नंबर ना देखकर बुझता। फिर भी मन में उम्मीद की किरण बाकी थी कि इक्कीसवें दिन लड़की का एक संक्षिप्त सा संदेश आया, सुनो, मैंने अपने अतीत की वो दुखती रक्त निकाल कर फेंक दी है। लड़के को लगा बरसात की घनी बदरिया आज विदा हो गई है और आसमान में चाँद खिल गया है। कहीं आसपास रात की रानी महक रही है। दूसरे दिन सुबह ही लड़का अपने माता पिता के साथ लड़की के ड्राइंग रूम में बैठा था। दुखती रगों के दूर हो जाने की राहत सबके चेहरों पर छाई थी। लड़की के माँ बाप सुलझा हुआ दामाद पाकर धन्य थे। लड़के ने देखा कि लड़की का चेहरा ग्रहण से उभरे चाँद की तरह रोशन था और लड़की ने प्रेम भरी दृष्टि से लड़के को देखा, जिसने सूरज बनकर उसकी दुनिया को उजाले से भर दिया था। रिश्ता पक्का होने की खुशी में टेबल पर रखी मिठाइयाँ सबको मिठास बांट रही थी। दोस्तों, आज की हमारी कहानी का सार ये है कि जीवन में अगर कोई अप्रिय घटना घट जाती है या कोई ऐसी परेशानी आ जाती है तो उसका मतलब ये नहीं है कि हम ज़िंदगी को वहीं रोक लें। ज़िंदगी तो चलते रहने का नाम है, जीवन मिलता भी एक बार है, उसे बुरा सपना समझकर भूल जाइए। आशा करती हूँ आप लोगों को ये कहानी ज़रूर पसंद आई होगी। अगर कहानी पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और मिलते हैं फिर नए वीडियो में एक नई कहानी के साथ।